आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है TGT 2002। हाँ बिल्कुल आप यहाँ पर सही देख रहे हैं, TGT 2002 के कॉमर्स के एग्जाम में जो न्यूमेरिकल आए थे उनको मैं सॉल्व कराने जा रहा हूँ। उसका पहला क्वेश्चन हमारे पास में हमारे पास सामने ये है और क्वेश्चन है कि ए और बी साझेदार हैं, ए और बी साझेदार हैं और ये सात अनुपात तीन के अनुपात में लाभ को वितरित करते हैं। इन्होंने सी को नए साझेदार के रूप में प्रवेश करा दिया है, जिसको ये ए अपने हिस्से का एक बटा सात भाग तथा बी अपने हिस्से का एक बटा तीन भाग समर्पित करते हैं। नया लाभ वितरण अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है A option B option C option D. बिना सॉल्व किए यहाँ पर कुछ भी नहीं पता लगेगा। तो आइए सॉल्व करते हैं, देर ना करते हुए हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। थोड़ा सा वर्किंग नोट्स यहाँ पर कर लेते हैं। ए और बी हमने लिख लिया, बराबर ये हमारे पास सात अनुपात तीन है। इसको जब इजगल टू अगर इसका जो विस्तार अगर हम करें तो इन दोनों को जोड़ दिया जाता है सात तीन दस, तो ये हो जाएगा सात बटे दस ए का और तीन बटे दस बी का। अब सी के बारे में हमने यहाँ पर लिख लिया कि सी जो है ए से एक बटा सात भाग लेगा और बी से एक बटा तीन भाग लेगा। जब ये भाग इन ए से और बी से लेगा तो ए के और बी के भाग पर परिवर्तन हो जाएगा, <clears throat> यानी ए का और बी का जो परिवर्तित हो जाएगा भाग, उसके लिए हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। कैसे करेंगे यहाँ पर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे यानी न्यू पार्ट या न्यू शेयर या न्यू रेशियो हम यहाँ पर लिख सकते हैं। New ratio of A, A का नया अनुपात। तो ए का जो नया अनुपात है या ए का नया भाग है, शेयर भी लिख सकते हैं, बराबर। पहले हम देख लें इसका पुराना कितना भाग था। तो पुराना भाग था सात बटे दस। इसको सात बटे दस को हम इसी तरह से लिख देंगे। अब सात बटे दस के बाद में आगे यहाँ पर बात आती है और वो बात आती है कि इसी का, यही तो यहाँ लिखा है कि ए अपने हिस्से का एक बटा सात भाग सी को दे देगा, यानी सी अपने सी जो है ए से एक बटा सात भाग लेगा। तो क्या करेंगे, इसके भाग में से माइनस कर देंगे। अब माइनस करते समय एक यहाँ गलती हो जाती है क्या कि डायरेक्ट एक बटे सात को माइनस कर दिया जाता है और फिर वो गलत हो जाता है। उसको ऐसे नहीं, यहाँ पर हम पहले एक ब्रैकेट का निशान लगा लेंगे <clears throat> और सात बटे दस पहले इसको लिख लें, इसका एक बटा सात भाग देने की बात हुई है। यहाँ समझ रहे हैं कि सात बटे दस का में से घटाना है, लेकिन सात को यहाँ पर हमें दोबारा लिखना है क्योंकि इसका ही तो एक बटा सात भाग देना है। इसको अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं <clears throat> कि सेवन से सेवन यानी सात से सात ये कट गया तो बचा क्या है, लेकिन इसको बचे हुए को ऐसे नहीं लिखेंगे, पहले तो सात बटे दस को हम ऐसे ही लिखेंगे, सात बटे दस माइनस, अब यहाँ पर हमारे पास क्या बचा है, एक बटे दस बचा है, वो एक बटे दस हमने ऐसे ही लिख दिया। यानी यहाँ पर जो ए से भाग लेगा सी अपना ए से जो भाग लेगा वो एक बटा दस भाग लेगा, यानी ए को अपना एक बटा दस भाग ये वाला त्यागना होगा। इस तरह से अब इसको हम सॉल्व अगर करते हैं तो जब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो क्या सॉल्यूशन इसका आएगा भाई, एलसीएम लेकर के अगर इसको हम घटाएं तो क्या बचना चाहिए, एलसीएम तो दस ही आ जाएगा, और जब दस एलसीएम आ गया सात में से एक डायरेक्ट घटा दिया जाएगा तो ये बचेगा छः बटे दस भाग, ये हमारे पास ए का नया भाग बचेगा। अब इसी तरह से न्यू रेशियो हम निकाल देंगे, न्यू रेशियो ऑफ we यानी वी का नया अनुपात। पहले पुराना अनुपात तो देख लें, पुराना अनुपात इसका दे रखा है तीन बटे दस माइनस जिस तरह ये घटाया गया था इसी तरह से ये घटाएंगे, तो पहले इसका इसी का जो तीन बटे दस भाग है इसी का एक बटा तीन भाग दिया जाएगा किसको, सी को, तो एक बटा तीन भाग। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये तीन से तीन यहाँ पर कट जाएगा, तीन से तीन यहाँ पर कट जाएगा, तो बचेगा क्या, तीन बटे दस को तो हम इसी तरह लिख देंगे कि तीन बटे दस माइनस यह क्या बचा एक बटे दस, एक बटे दस। अब यहाँ पर क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे दस, तो दस तो ऐसे ही आ गया और तीन में से एक घटा दिया जाएगा दो, यानी कि दो बटे दस ये बचा है भाग इसका बी का। अब ये बी का भाग जब बचा है तो यहाँ पर हमारे पास अगर हम सी का भाग देखें, जो सी का रेशियो है अगर उसको हम देखें तो सी का भाई कितना हो गया, सी को यहाँ टोटल नहीं दे रखा था क्वेश्चन में, क्वेश्चन में पूरा भाग नहीं दे रखा था कि पूरा कितना भाग मिल रहा है, ये दे रखा था ए से कितना मिलेगा और बी से कितना मिलेगा। वो अब आप यहाँ पर देखेंगे तो कहते कैसे इसको यहाँ पर देखेंगे भाई, ये वाला जो भाग है ये ए से मिल रहा है इसको, और ये वाला जो भाग है ये बी से मिल रहा है, दोनों को जोड़ करके सी का भाग निकल आएगा, यानी कि एक बटा दस प्लस एक बटे दस, ये भाग इसका हो गया किसका, सी का। इसको हम जोड़ देंगे, प्लस कर देंगे तो एलसीएम जब इसका लेकर के जोड़ेंगे तो ये तो दस तो ऐसे ही आ गया और एक और एक यहाँ पर हो जाता है दो, यानी दो बटे दस भाग यहाँ पर हो चुका है। अब जब ये हमारे पास में हो चुका है <clears throat> तो जो न्यू रेशियो तीनों लोगों का है, तीनों सदस्यों का, साझेदारों का है, new ratio of A comma B comma C बराबर इसको हम देख लेंगे, ये छः बटे दस है ए का तो छः बटे दस ऐसे ही आ गया, दो बटे दस है बी का वो ऐसे ही आ गया, और सी का जो है वो भी दो बटे दस है, वो हमने ऐसे ही यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं ये हमारा आंसर आ चुका है। क्या करेंगे, दस तो यहाँ पर कॉमन है ही, जब दस यहाँ पर कॉमन है तो ये हमारे पास में आ जाएगा छः ऐसे ही आ गया, दो ऐसे ही आ गया और दो ऐसे ही आ गया। अब यहाँ पर भी हमारे पास में इसमें भी एक काम और हो सकता है। फिलहाल ये हमारे पास में ऑप्शन हमें मिल रहा है और ये जो ऑप्शन मिल रहा है हमारे पास में, ये ऑप्शन हमारा कहाँ मिल रहा है, ये मिल रहा है एक, जो ये है छः अनुपात दो अनुपात दो। अगर ये ऑप्शन दे रखा है तो ये हमारा आंसर आ चुका है, यानी ए इसका राइट आंसर होगा। लेकिन कभी-कभी क्या है, इसको ये डिवाइड भी कर सकता है दो से। अगर ये दो से डिवाइड कर देता है तब ये आंसर आ जाएगा। दो से सभी को डिवाइड करना होगा, जब डिवाइड अगर हो रहा है तो, तो दो से डिवाइड अगर करेंगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा दो तिया छः, दो एकम दो और दो एकम दो। तो आंसर जब ये हमारा आ गया है तो आगे सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है। अगर इस ये ऑप्शन नहीं होता, ये ऑप्शन होता तो फिर हमारा आंसर ये होता। इस तरह से ये पूरा सॉल्व हमारे पास में हो चुका है, ये आंसर आ चुका है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने है और ये भी TGT 2002 के एग्जाम में आ चुका है। और क्वेश्चन हमारे पास है, यदि औसत वसूली अवधि पंद्रह दिन है और औसत पुस्तकीय प्राप्त प्राप्यताएं या प्राप्यताएं शब्द है पैंतालीस हज़ार रुपये है, तो कुल वार्षिक उधार बिक्री क्या होगी। ऑप्शन हमारे पास में दे रखा है। अब ऑप्शन बिना सॉल्व किए क्वेश्चन अगर दे रखा होता है न्यूमेरिकल का, उसको बिना सॉल्व किए हल नहीं किया जा सकता, पता नहीं किया जा सकता, तुक्का भिड़ाने से काम नहीं चल सकता। इसके लिए हमें एक सूत्र की आवश्यकता होगी और वो सूत्र है औसत वसूली अवधि। क्या पूछा गया है, पूछा गया है उधार जो कुल बिक्री है उधार की बिक्री क्या होगी, कुल बिक्री में उधार की बिक्री। तो ये हमें यहाँ पर देखना है, सूत्र तो ये होता है औसत वसूली अवधि इजगल टू हमारे पास में होता है औसत पुस्तकीय प्राप्यताएं और कुल उधार वार्षिक बिक्री गुणा इसमें 360 लगाया जाता है, कभी भी इसमें 365 नहीं लगाना, 360 ही लगाना है। अब इसके लिए हमें क्या करना होगा, तो अगर हमसे तो पूछा क्या चीज़ है, हमसे पूछी गई है क्या, कुल उधार बिक्री, ये चीज़ पूछी गई है। अब ये चीज़ जब पूछी गई है तो इसी के आधार पर हमें इस काम को करना होगा। इस काम को जब इसको हम करेंगे तो क्या करेंगे भाई, जो चीज़ें हमारे सामने दे रखी हैं औसत वसूली अवधि, तो औसत वसूली अवधि तो हमारे पास दे रखी है, वो इसको हम ऐसे ही लिख देंगे, ये पंद्रह दे रखा तो हमने पंद्रह इसको लिख दिया बराबर औसत पुस्तकीय प्राप्यताएं, तो ये भी हमारे पास में दे रखा है पैंतालीस हज़ार रुपये दे रखा है, पैंतालीस हज़ार रुपये को हम इसी तरह से लिख देंगे। और बटे में हमारे पास में लिखा हुआ है, और जो बटे में लिखा हुआ है कि कुल उधार बिक्री, कुल उधार वार्षिक बिक्री, यही तो हमें पता करना है, जो कि यहाँ पर नहीं दे रखा है, ये हमें पता करना है। इसको हम ऐसे ही लिख देंगे।
कुल उधार वार्षिक बिक्री, ये हमने यहाँ पर लिख दिया। और गुणे में जैसे लिखा हुआ था 360, वो 360 को हमने इसी तरह से लिख लिया। अब इसके बाद में हमें क्या करना है भाई, इसके बाद हमें करना होता है कि इन चीज़ों को आपस में ले लिया जाता है, इसके बटे में एक करके अगर हम तिरछी गुणा कर लें तो। अब ऐसे में क्या होगा, अगर इसको हम इस तरह से करें, कुल, थोड़ा शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, उधार वार्षिक बिक्री, इसको मैंने शॉर्ट में यहाँ पर लिख दिया है और इसके गुणा में ये पंद्रह आ जाएगा। ये पंद्रह हमारे पास ऐसे ही रहेगा, बराबर क्या रहेगा, बराबर भाई हमारे पास में अब बचा क्या है, पैंतालीस हज़ार तो ये बचा है और गुणा में तीन सौ साठ ये इस तरह से बचा हुआ है। अब क्या करेंगे, इसको तो हम ऐसे ही रखेंगे, कुल उधार वार्षिक बिक्री, इसको हमने ऐसे ही रखा है और ये जो पंद्रह हमारे पास में है ये इसके यहाँ पर बटे में पहुँच जाएगा। इस तरह से हमारे पास आ जाएगा पैंतालीस हज़ार गुणा तीन सौ साठ बटे पंद्रह, ये हमारे पास इस तरह से आ चुका है। इसको अगर हम कैलकुलेट कर दें, अगर इसको हम कैलकुलेट करें तो हमारे पास क्या आएगा भाई, इसको हम यहाँ से काट देंगे, इसको यहाँ से काट देंगे। जब इसको काटेंगे तो ये हमारे पास में आएगा पंद्रह दूनी तीस, बचा यहाँ पर छः यानी कि साठ, पंद्रह चौका साठ, ये संख्या हमारे पास में कट गई है। क्या करेंगे, इनकी आपस में गुणा कर लेंगे। जब इनकी आपस में हम गुणा करेंगे तो गुणा जो हमारी यहाँ पर आएगी वो गुणा हमारे पास में आ रही है, ये गुणा हमारे पास आ रही है दस लाख अस्सी हज़ार रुपये, क्योंकि ये मैंने कैलकुलेशन मोबाइल से यहाँ पर कर दी है। तो इस तरह से ये हमारे पास में आ गई है। अगर मैं वैसा करूँगा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो इस तरह से अब यहाँ पर हमें देख लेना कि ये हमारे पास में उधार बिक्री की जो निकल के आ रही है, कुल उधार वार्षिक बिक्री जो है वो आंसर हमारा आ चुका है। अब इसको हम देख लेंगे कौन सा ऑप्शन हमारा पर मैच खा रहा है। वही मैच हमारा खा रहा है ऑप्शन ए, ये हमारा राइट आंसर हो गया दस लाख अस्सी हज़ार रुपये। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये हमारे पास में सॉल्व हो चुका है पूरा। तीसरा क्वेश्चन आप यहाँ पर देख रहे हैं, आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है। और क्वेश्चन हमारे पास में है कि कंपनी का कर पूर्व लाभ यानी कर के पूर्व का लाभ जो है वो है दो लाख रुपए। यदि ब्याज आवर्त है, ब्याज आवर्त है जो है वो पाँच है, तो ब्याज की रकम कितनी होगी। ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं, हमें नहीं पता अभी ऐसे कौन सा है, जब तक सॉल्व नहीं करेंगे तब तक कोई इसका गारंटी नहीं है। सूत्र का हमें यहाँ पर ये प्रयोग करना होगा, ये सूत्र लिखा हुआ है ब्याज आवर्त अनुपात बराबर कर से पूर्व का लाभ बटे ब्याज की रकम। अगर इसको इसी सूत्र में फीड करते हैं, सारी चीज़ हमारे पास तो है दी हुई, ब्याज आवर्त जो हमारे पास में वो दे रखा है ये हमारे पास में है, दिया हुआ पाँच दे रखा तो हम इसको यहाँ पर क्या करेंगे, पाँच लिख देंगे। भाई ये हमारे पास में आ जाता है पाँच बराबर कर से पूर्व का लाभ। अब लाभ कितना है, ये दो लाख रुपए यहाँ पर दे रखा है, तो दो लाख को हम यहाँ पर इसी तरह से लिख देंगे, ये दो लाख बटे ब्याज की रकम, यही तो पूछी है, तो इसको तो हम ऐसे ही लिख देंगे जैसे जैसे लिखा हुआ है, ब्याज की रकम ये यहाँ पर लिख दिया गया। बस इसको सूत्र में हमें फीड कर देना। जब सूत्र को अगर इसमें हम फीड करेंगे, क्या करते हैं ऐसी स्थिति में भाई, एक अपनी तरफ से लगा देते हैं, इज इक्वल टू इसको यहाँ पर कर लेंगे, सॉरी मल्टीप्लाई इसके हम इस तरह से कर लेते हैं क्रॉस। अब क्या करेंगे, ये चीज़ तो एक साथ आ जाएंगी, ये चीज़ें एक साथ आ जाएंगी, यानी कि पाँच गुणा ब्याज की रकम बराबर, इसकी जब गुणा करेंगे दो लाख की एक से, तो ये तो दो ही लाख आएगा, दो लाख। अब यहाँ पर अगर हम इसको देखें, ब्याज की रकम बराबर भाई ये जो दो लाख था, यहाँ जो ये गुणा वाली चीज़ है ये यहाँ पर बटे में पहुँच जाएगी। इसको हम डिवाइड कर देंगे, जब डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा पाँच चौक बीस, चार जीरो जो बचे हैं वो ऐसे ही जाएंगे, एक दो तीन चार, यानी कि चालीस हज़ार रुपये। अब इसको हम ऑप्शन में अगर देखें तो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर कौन सा सही हो जाता है, ऑप्शन हमारे पास में सी वाला राइट हो जाता है, इसी में चालीस हज़ार दे रखा है, तो ये हमारे पास ऑप्शन सी चालीस हज़ार का ओके हो चुका है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो चौथा क्वेश्चन भी आज का आपके सामने है और वो क्वेश्चन हमारे पास में, यदि आय मूल्य अनुपात 0.05 और प्रति अंश आय जो है वो आठ रुपये है, तो अंश का बाजार मूल्य क्या होगा। तो बाजार मूल्य क्या होगा, ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर दे रखे हैं। यहाँ हमें एक सूत्र का प्रयोग करना है, जो सूत्र हमारे सामने है प्रति अंश बाजार मूल्य, यही हमें पता करना है, बराबर आय मूल्य अनुपात गुणा प्रति अंश की जो आय है वो। इस तरह से अगर इसको हम कैलकुलेट करें तो हमारे पास आय मूल्य अनुपात शुरू में यहाँ पर दे रखा है, इसी को हम लिखेंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव गुणा हमने ले लिया ये, और प्रति अंश आय जो यहाँ पर दे रखी है आठ, तो आठ को हमने यहाँ पर ले लिया। इसकी जब हम आपस में गुणा करेंगे तो ये हमारे पास जो गुणा आएगी, तो गुणा को कर लेंगे, हमारे पास में जीरो आठ पंजे चालीस, ये अब ये हमारे पास में आ गई, और ये दो अंकों से पहला पॉइंट है, दो अंकों से पहला पॉइंट आ गया। इस तरह से हमारे पास में आंसर आ चुका है, और ये आंसर अब ऑप्शन में देख लेंगे, ये ऑप्शन हमारा जो मैच खा रहा है वो खा रहा है डी से, यानी कि राइट आंसर डी हमारे पास हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
पांचवा क्वेश्चन, और जो पांचवा क्वेश्चन हमारे पास में है, यदि कुल बिक्री एक लाख रुपए है, कुल कुल बिक्री में शामिल नगद बिक्री दो हज़ार रुपये सॉरी बीस हज़ार रुपये है और इसमें विक्रय वापसी जो है वो सात हज़ार रुपये है। अब आगे यहाँ क्या कहता है कि इकतीस मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को बिक्री के लिए कुल देनदार जो थे वो नौ हज़ार रुपये थे और प्राप्य बिल जो थे वो दो हज़ार रुपये हैं। औसत भुगतान अवधि उन्नीस सौ बानवे तिरानवे वर्ष के लिए होगी। औसत भुगतान अवधि की यहाँ पर बात पूछी गई है। औसत भुगतान अवधि यानी कि पीरियड यहाँ पर पूछा गया है। इसके लिए हमें एक सूत्र की आवश्यकता होगी और वो सूत्र जो हमारे पास में होगा वो सूत्र है average collection period. Average collection period equal to होता है एवरेज रिसीवेबल अपॉन हमारे पास में आ जाएगा नेट क्रेडिट सेल्स गुणा तीन सौ पैंसठ। तो सूत्र को हमें बहुत अच्छे से याद रखना है, ये अपने पास में नोट कर लेना, इसकी आवश्यकता पड़ेगी तभी ये सूत्र याद होगा तभी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, अन्यथा सॉल्व इसको नहीं कर सकते। तो फिलहाल हमारे पास में अब हम क्वेश्चन को अगर देखें, एवरेज कलेक्शन पीरियड को हमें कैलकुलेट करना है, एवरेज रिसीवेबल जो हमारे पास में दे जो है ये, ये इस चीज़ को हमें देखना है। तो ये हमारे पास यहाँ दे नहीं रखा है, जब नहीं दे रखा है तो इसकी भी हमें कैलकुलेशन करनी है, इसका हमें पता करना है और जो नेट क्रेडिट सेल्स दे रखा है, जो उधार बिक्री दे रखी है, वो भी हमें पता करनी है। इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एवरेज रिसीवेबल हम इसको कैलकुलेट करेंगे, जिसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो डेप्टर्स हैं टोटल और प्लस उसमें बी आर बिल रिसीवेबल है उसको ऐड कर देते हैं, ये हमारी संख्या या अमाउंट जो है वो निकल के आ जाएगी। अगर इसको हम देखें तो डेप्टर्स, डेप्टर्स हमें यहाँ पर देखना है, डेप्टर्स कितने हैं, डेप्टर्स यहाँ पर ये दे रखा है नौ हज़ार रुपये, तो नौ हज़ार रुपये को हम इसी तरह से लिख देंगे नौ हज़ार प्लस बी आर प्राप्य बिल, प्राप्य बिल हमारे पास में है दो हज़ार रुपये, दो हज़ार को हमने ये लिख दिया। इस तरह से ही हमारे पास में इसके जो धनराशि ये निकल कर आ गई है, हमारे पास में आ गई नौ और दो ग्यारह, ये ग्यारह हज़ार यहाँ पर आ चुकी है। अब ग्यारह हज़ार के बाद में अब हमें यहाँ पर हमारी एक चीज़ ये क्लियर हो गई है यहाँ से, अभी नेट क्रेडिट की हमें आवश्यकता है, यानी जो उधार जो हमारा है उधार बिक्री जो है वो हमें पता करनी है। तो नेट क्रेडिट सेल्स हमें पता करनी है, इसके लिए हमें क्या करना है कि टोटल सेल्स को देखेंगे, इसमें से माइनस कैश सेल्स को माइनस कर देंगे और इसमें से फिर माइनस कर देंगे हम सेल रिटर्न। तो इस तरह से जो क्वेश्चन में हमारे पास में सब कुछ दे रहा हुआ है, जो क्वेश्चन में दे रखा है उसको हम इसी तरह से लिख देंगे और वो संख्या हमारे पास में दे रखी है भाई कुल बिक्री जो देखी है वो एक लाख रुपए है। कुल बिक्री हमारे पास एक लाख रुपए है। एक लाख रुपए का कैश सेल जो इसी में सम्मिलित था और जो कह रहा था कि बीस हज़ार रुपये नगद बिक्री यहाँ पर है, ये बीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर हम बीस हज़ार को माइनस कर देंगे, ये बीस हज़ार को माइनस कर देंगे। बीस हज़ार के बाद में अब हम माइनस करेंगे क्या, सेल रिटर्न, जो विक्रय वापसी है उसकी रकम को। विक्रय वापसी हमारे पास में कितनी है वो क्वेश्चन से आपको यहाँ मिल जाएगी विक्रय वापसी। चाहे तो आप क्वेश्चन को अपने पास नोट भी करते कर सकते हैं। तो ये सात हज़ार रुपये और सात हज़ार रुपये को हमने ये इस तरह से लिख दिया, सात हज़ार रुपये ये हमने इस तरह से कर लिया। अब इसको अगर हम कैलकुलेट कर लें, इसको अगर हम कैलकुलेट कर लें तो कैलकुलेट करने पर हमारे पास में जो भी कुछ यहाँ निकल करके आएगा वो हमारे पास निकल के आ रहा है तिहत्तर हज़ार रुपये। क्योंकि क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ लेंगे, जोड़ेंगे, ये हमारे पास कितना हो जाता है सत्ताईस, सत्ताईस हज़ार को हम एक लाख में से लेस कर देंगे तो हमारे पास में निकल कर आया है तिहत्तर हज़ार। ये चीज़ हमारे पास में हो गई। सूत्र क्या था, ये सूत्र हमारे पास था ये, इसमें ये चीज़ें हमें मिल चुकी हैं, दोनों चीज़ें मिल चुकी हैं। जब ये दोनों चीज़ें मिल चुकी हैं अब इसको हम सूत्र में फीड कर देंगे, सूत्र में इसमें फीड करेंगे, बस आंसर हमारा आ जाएगा। सूत्र को हमें ध्यान रखना है, क्या पता करना है हमें, तो ये पता करना है एवरेज कलेक्शन पीरियड पता करना है। तो एवरेज कलेक्शन पीरियड पता करने के लिए मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट में लिख दूंगा, एवरेज कलेक्शन पीरियड बराबर एवरेज कलेक्शन पीरियड मैंने यहाँ पर लिख दिया है, बराबर सूत्र को हम देख लेंगे। एवरेज रिसीवेबल, एवरेज जो रिसीवेबल हमारे पास में वो कितना आया था भाई, वो हमारे पास ग्यारह हज़ार आया था। तो ग्यारह हज़ार को हमने इसी तरह से लिख दिया। वटे में हमारे पास क्या लिखा है, नेट क्रेडिट सेल्स, उधार बिक्री हमें लिखनी है। तो उधार बिक्री जो हमारे पास निकल के आई है वो निकल कर आई है तिहत्तर हज़ार रुपये। और गुणा में हमारे पास में क्या था, तीन सौ पैंसठ था, तो तीन सौ पैंसठ को हम इसी तरह से लिख देंगे तीन सौ पैंसठ। इसकी हम कैलकुलेशन कर लेंगे और कैलकुलेशन करने के बाद में जो भी कुछ हमारे पास में निकल के आएगा वो हमारे निकल आएंगे डेज। हमें निकालना क्या था, पीरियड ही तो निकालना है, एवरेज कलेक्शन पीरियड। तो इसकी जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो कैलकुलेशन करने पर हमारे पास में जो ये आ रहा है वो हमारे पास में आ जाएगा पचपन डेज। अब अगर मैं यहाँ पर कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा टाइम ज़्यादा हो जाएगा, वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर लिख लिया है, इतना ही आ रहा है क्योंकि इसको मैंने मोबाइल से कैलकुलेट किया है। लेकिन वहाँ एग्जाम में हमारे पास ना कोई मोबाइल होगा ना किसी तरह की कोई डिवाइस होगी, कैलकुलेशन हमें आनी चाहिए। ये हमारे पास हो चुका है। क्वेश्चन को आप चाहें तो इसको अपने पास सॉल्व नोट कर सकते हैं, इधर सॉल्यूशन को भी अपने पास नोट कर सकते हैं। ये हमारे पास में आंसर आ चुका है। अब ये आंसर हम देख लेंगे कौन से ऑप्शन में आ रहा है पचपन डेज। तो ये पचपन डेज हमारे पास यहाँ आ रहा है डी में, ऑप्शन हमारे पास डी राइट हो जाता है।
तो ये थे 2002 के टीजीटी के कॉमर्स के एग्जाम में आए हुए न्यूमेरिकल जो आपके सामने पेश हैं। फिर मिलेंगे इसी तरह की और वीडियो में।